हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका teams4win के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा फील भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो हमारा मैच रहेगा पंजाब किंग्स वर्सेस आरसीबी के बीच में, दो काफ़ी बेहतरीन टीम्स ऑन पेपर तो हम बोल सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन है। तो इन दोनों टीम्स के बीच में बात करेंगे एंड uh, क्या कुछ स्टैट्स एनालिसिस रहेगा, कौन सी जो मेरी प्रेडिक्शन है वो देखने को मिलती है। एंड uh, काफ़ी बेहतर गई मैं बात करूँ तो फर्स्ट मैच की प्रेडिक्शन जो रही थी हमारी, वो सारी चीज़ें। एंड बाकी एक मैं बताऊंगा, एक हमारे यूज़र ने भी ना काफ़ी अच्छे से ग्रैंड लीग भी विन की है फर्स्ट मैच की प्रेडिक्शंस को फॉलो करके, तो वो भी सारी चीज़ें मैं आपको दिखाऊंगा। बाकी चलते हैं सीधा मैच के ऊपर, बट उससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना ताकि आप जो कोई भी मैच की वीडियो बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड मेरे को कमेंट करके बताना गिव अवे का आंसर, क्योंकि गिव अवे रहने वाला है आपके लिए इस वीडियो में। कहीं पर बीच में मैं क्वेश्चन पूछने वाला हूँ जिसका आंसर आपको देना है एंड आप फ्री में जो पैसा है वो जीत सकते हो। तो वीडियो को पूरा ध्यान से आखिर तक देखना, तभी आपको गिव अवे जो है मिल पाएगा, क्योंकि उसकी सबसे पहली कंडीशन यही है, वीडियो लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है एंड पूरा वीडियो देखना है आखिर तक, ठीक है। तो यही सिंपल कंडीशन है, तो ये फुलफिल आपको करनी है। बाकी उसके अलावा Telegram Channel भी आप ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, जहां पर तुम्हें जितनी भी अपडेट्स होती है, टीम्स रहती है, सजेशंस रहते हैं मेरे, या फिर मैं अपनी ग्रैंड लीग टीम शेयर करता हूँ, तो वो सारी चीज़ें आपको वहां पर देखने को मिलती है। सो फटाफट जाना, ज्वाइन कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप आ, कुछ इस तरीके से at the rate teams for win आप सर्च करोगे तो भी जो आपको चैनल है वो काफ़ी ईजिली देखने को मिल जाएगा एंड वहां से जाके भी आप जो ज्वाइन कर सकते हो। बाकी अभी चलते हैं अपने मैच के इन्फो में। तो अभी मैं बात करता हूँ मैच के इन्फो की। तो Punjab Kings versus Royal Challengers Bangalore के बीच में जो मैच रहने वाला है, सेवन थर्टी रहेगी इस मैच की हेडलाइन। आज का ये डबल हेडर है, तो मतलब कि ये सेकंड मुकाबला रहने वाला है। एंड बाकी वेन्यू की बात करूँ तो doctor D Y Patil sports stadium academy में जो मैच है वो खेला जाएगा। तो एक नया सा ग्राउंड है, काफ़ी पहले इस ग्राउंड पर मैचेस हुए थे, काफ़ी टाइम बाद, मैं काफ़ी टाइम का मतलब है ना पाँच दस साल बोल रहा हूँ मैं यहाँ पर, तो पाँच दस साल बाद यहाँ पर ये मैचेस हो रहे हैं, तो काफ़ी कुछ चेंजेस देखने को मिलेंगे डेफिनेटली आपको इस पिच में, तो उनकी भी बातें करेंगे। बाकी अभी चलते हैं आगे, बात करते हैं पिच रिपोर्ट की। तो डीवाई पाटिल ग्राउंड की पिच कैसी है? तो ठीक है, ये पहले ना एक डिसेंट बाउंस दिखाती थी, लाइक काफ़ी ठीक ठाक सा बैटिंग काफ़ी ठीक हो जाती थी। अभी भी मैं मानूंगा कि बैटिंग ठीक ही होने वाली है। एक सौ साठ एक सौ सत्तर आपको देखने को मिल सकता है इस ग्राउंड पर डेफिनेटली। एंड ये जो है पेसर, स्पिनर, बैटिंग, बॉलिंग सबको फेवर करने वाला है ये ग्राउंड। तो एक एवरेज ग्राउंड है, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर स्विंग बहुत ज़्यादा मिलेगी। डेफिनेटली तीन से चार ओवर में जो बॉल है वो बहुत ज़्यादा स्विंग होने वाली है, स्पिनर को भी बीच में थोड़ी बहुत हेल्प मिलने वाली है।
सेकंड इनिंग में थोड़ी कम हेल्प मिलेगी क्योंकि ड्यू रहेगा तो बॉल को ग्रिप करना काफ़ी मुश्किल होगा, तो फर्स्ट में डेफिनेटली स्पिनर्स इंपॉर्टेंट बनेंगे। वेदर रिपोर्ट की बात करें the temperature is expected to over over around twenty nine degree Celsius on the match day with sixty five percent humidity and eleven kilometre per hour wind speed. जिसको नहीं समझ में आया कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ दो इस पॉइंट को। मैच uh, पूरा देखने को मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। ड्यू फैक्टर थोड़ा सा रहेगा, तो वो एक चीज़ जो है यहाँ पर लिखी हुई है, बस थोड़ा टेक्निकल लैंग्वेज में आपके लिए लिख दी, थोड़ा समझने में मुश्किल होता कि आपको। बाकी अभी चलते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर। तो नेक्स्ट मैं बात कर रहा हूँ कि ये जो डी वाई पाटिल स्टेडियम है इसके स्टैट्स क्या है। तो सत्रह मैचेस यहाँ पर हुए हैं ओवरऑल टी ट्वेंटीज़ के, सभी मिला दिए मैंने जब से टी ट्वेंटी शुरू हुए ना इस ग्राउंड पर, सब मैचेस यहाँ पर मैंने लिखे हुए। सेवनटीन मैचेस, सात बैटिंग फर्स्ट, दस जीते बैटिंग सेकंड। डेफिनेटली एक चीज़ ना यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है एंड ड्यू फैक्टर भी रहेगा, तो जो भी टीम टॉस जीतती है डेफिनेटली चेज करना ज़्यादा पसंद इधर से करने वाली है। बात करूँ एवरेज स्कोर की, एवरेज स्कोर पिछले सात मैचेस में बात करता हूँ तो करीबन एक सौ तैंतालीस के अराउंड जो है देखने को मिलता है, तो एक सौ साठ बन जाते हैं तो काफ़ी बेहतर है। अगर मैं बोलूँगा कि एक सौ सत्तर एक सौ अस्सी तक स्कोर चला गया तो फिर वो थोड़ा डिफेंड भी हो सकता है, डिफेंड होने के उसके पूरे चांसेस बनेंगे फिर, तो इस वजह से। बाकी अभी देख लेते हैं क्या कुछ प्लेइंग इलेवन रह सकती है। सबसे पहले बात करता हूँ जो पंजाब किंग्स की तरफ से इनकी प्लेइंग इलेवन रहने वाली है, तो शिखर धवन रहेंगे इधर से मयंक अग्रवाल के साथ में ओपनिंग करने वाले। शिखर धवन के लिए डेफिनेटली न्यू टीम है, बट मैं बोलूँगा कि परफॉर्मेंस अपना वही रखने वाले जैसा वो आईपीएल में अभी तक करते आए हैं पिछले कुछ सीजन्स में, काफ़ी बेहतरीन जो देखने को मिलता है। तो बस अब I think थोड़ा सा टाइम लगेगा मयंक अग्रवाल के साथ में उनकी जो ओपनिंग जोड़ी है वो सेट होने में, बट डेफिनेटली परफॉर्मेंस ज़बरदस्त और इधर से जो है रहने वाला है शिखर धवन का। उसके बाद में भानुका राजपक्षा जो है उनको मौका मिल सकता है तीसरे नंबर पर आने का। Then Liam Livingstone है, काफ़ी महंगे खरीदे थे ऑक्शन में, डेफिनेटली एक अच्छे पिक रहने वाले हैं। बट ऐसा है कि ये ना हर जगह टी ट्वेंटी ब्लास्ट हो गया, बी पी एल हो गया, हर जगह परफॉर्म करते हैं लियम लिविंगस्टन, बट आईपीएल में आके ना इन ऐसे प्लेयर्स को थोड़ा सा लकवा मार जाता है, तो वो एक चीज़ है। तो देखना रहेगा लियम लिविंगस्टन कैसा परफॉर्म करेंगे। बट वो बोलो आज कर दिया ना तो मेरे को भरोसा हो जाएगा कि हाँ ये प्लेयर्स भी परफॉर्म कर सकते हैं आईपीएल के अंदर। आ, बाकी प्लेयर काफ़ी बेहतरीन है, ये भी स्पिन कराते हैं एंड चौके छक्के मारना चौके छक्के मारने में ना काफ़ी ज़्यादा माहिर है। उसके बाद में शाहरुख खान रहेंगे जो एक फिनिशर का रोल प्ले करने वाले हैं। Then उसके बाद में प्रभ सिमरन सिंह इनके पास विकेट कीपर सेक्शन में रहेंगे। आ, उसके बाद में ओडियन स्मिथ है, ऋषि धवन है, then Rahul Chahar, Arshdeep Singh and Nathan Ellis. तो ये इनके पास जो है आज के लिए प्लेइंग इलेवन रह सकती है। अब इनके पास ऑप्शंस क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। ये जो है इधर से ऋषि धवन की जगह पर संदीप शर्मा को भी खिला सकते हैं, एक अच्छी चॉइस है डेफिनेटली। एंड अगेंस्ट आरसीबी उनका रिकॉर्ड भी काफ़ी बेहतरीन है, तो आप जो है ऋषि धवन स्लैश संदीप शर्मा देख सकते हो इधर, कोई एक आपको खेलता हुआ इधर से दिख जाएगा। बाकी अनअवेलेबल प्लेयर जो नहीं खेलने वाले आज के लिए, जॉनी बेयरस्टो, कगिसो रबाडा दोनों नहीं खेलने वाले, दोनों को पिक बिल्कुल मत करना किसी भी टीम में। बाकी अब देखते हैं अपनी आरसीबी की जो प्लेइंग इलेवन रह सकती है। बात करूं आरसीबी की जो प्लेइंग इलेवन इधर से रहने वाली है, उसमें आपको फाफ डु प्लेसी, इनके नए कप्तान, नए प्लेयर, नई टीम फाफ डु प्लेसी के लिए, तो ये रहेंगे। विराट कोहली साथ में ओपनिंग कर सकते हैं। उसके बाद में महिपाल लोमरोर आ सकते हैं तीन पर या चार पर, जैसे भी ये प्लेइंग इलेवन रहेगी। बाकी सारी चीज़ें मैं लाइव में बता देता हूँ क्योंकि उस टाइम ज़्यादा अच्छी रहती है, बट अभी के लिए प्लेइंग इलेवन आप देख सकते हो and most probably ninety nine percent यही प्लेइंग इलेवन आपको देखने को मिलेगी। महिपाल लोमरोर और दिनेश कार्तिक, उसके बाद में अटैकिंग बैट्समैन शरफिन रदरफोर्ड रहेंगे, then Shahbaz Ahmad है, then उसके बाद में वानिदु हसरंगा, लास्ट टाइम इनको लिया था एज अ रिप्लेसमेंट, इस बार इनको खरीदा है एंड काफ़ी महंगा खरीदा है। उसके बाद में David Willey, Harshal Patel and then उसके बाद में करण शर्मा या सिद्धार्थ कौल, कोई एक आ सकता है। अगर स्पिनर के लिए हेल्प देखने को मिली, अगर फाफ डु प्लेसी को लगा स्पिनर को हेल्प मिल सकती है तो फिर करण शर्मा खेलेंगे, अदरवाइज फिर सिद्धार्थ कौल एक एक्स्ट्रा पेसर के साथ में टीम जाएगी। एंड then उसके बाद में एवरग्रीन मोहम्मद सिराज इधर से आपको देखने को मिलेंगे। तो ये रह सकती है आरसीबी की जो प्लेइंग इलेवन आपको आज के लिए देखने को मिलेगी। उसके बाद में जब हम बात करें अनअवेलेबल प्लेयर्स की, तो फिर आपको Glenn Maxwell, Josh Hazlewood and then Jason Behrendorff. Behrendorff के ऊपर मेरे को थोड़ा सा डाउट है, वो कैंप में आ गए हैं नहीं आए हैं, बट मोस्ट प्रोबेबली खेलने तो नहीं वाले। हेजलवुड, ग्लेन मैक्सवेल अनअवेलेबल है, तो वो एक चीज़ है, तो इन तीनों को आपको नहीं लेके चलना है। ये मोस्ट प्रोबेबली बेंगलोर की तरफ से जो है प्लेइंग इलेवन रहेगी आज के लिए। बाकी अब चलते हैं अपने नेक्स्ट के ऊपर। अब बात करते हैं वेन्यू स्टेट्स की। देखो इस ग्राउंड पर ना मैचेस हुए बहुत साल पहले, ये भी नहीं है रिसेंट में हुए दो हज़ार पंद्रह, सोलह, सत्रह, इसमें नहीं हुए, वो दस, ग्यारह, बारह इन सालों में मैचेस हुए, तो काफ़ी टाइम बाद मैच होने वाले हैं। तो पंजाब किंग्स ने इस ग्राउंड पर सिर्फ अभी तक एक मैच खेला है, वो भी ये हारे थे। बात करूँ बेंगलोर की, उन्होंने दो मैचेस खेले, एक जीते एक हारे, फिफ्टी फिफ्टी रिकॉर्ड है, ज़्यादा नहीं खेली है ये टीम्स दोनों ही इस ग्राउंड पर। एक नया एक्सपीरियंस रहेगा तो हमारे लिए भी देखना रहेगा कैसा कुछ मैच जाता है। बट स्टिल अपनी जो टीम आज के लिए बना सकते हैं ना, वो हम हेड टू हेड के बेसिस पर बना सकते हैं, प्लेयर्स के बेसिस पर बना सकते हैं। तो वेन्यू को ध्यान से हटा देना, ठीक है। वेन्यू पर आज को देखने को कोई मतलब बनेगा नहीं जब तक पिच रिपोर्ट एग्जैक्टली नहीं पता हो। वैसे बता दिया मैंने आपको यही पिच है, बट स्टिल तो उसके टाइम पर देखनी रहती है, तो उस टाइम डेफिनेटली हम चेक करेंगे। बट अभी के लिए वेन्यू स्टैट्स आपने देख। नेक्स्ट है इधर से वेन्यू लीडर्स। तो देखो वेन्यू के स्टैट्स नहीं है, एक दो मैचेस सभी टीम्स ने खेले तो वेन्यू लीडर्स भी आपको देखने को इधर नहीं मिलेंगे। बट स्टिल दो प्लेयर थे इधर, शिखर धवन पांच इनिंग में फोर्टी नाइन रन है, नाइन पॉइंट एट जीरो का एवरेज है। बट ये तब के हैं जब ये पहले खेलते थे, मतलब दो हज़ार ग्यारह दो हज़ार बारह में जब ये खेलते थे ना, तब के इनकी टी ट्वेंटी स्टैट्स है, तब से ये बहुत ज़्यादा इंप्रूव कर चुके हैं, तो कोई मतलब बनेगा नहीं। स्टिल दिनेश कार्तिक का भी दो मैच में अट्ठाईस रन है। बॉलिंग में कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं है जो उस टाइम पे विकेट लिए हो और अभी भी स्कोर में हो, तो हटा देना वेन्यू लीडर्स को दिमाग से, ठीक है। जैसे मैंने आपको बता दिया, अदरवाइज आप लोग लिखते हैं कि वेन्यू के बारे में भाई बताया नहीं आपने, भाई वेन्यू पर कुछ देखने को आज के लिए है ही नहीं। बाकी अब चलते हैं अपने गिव अवे के ऊपर, ठीक है। तो गिव अवे का क्वेश्चन मैं पूछने वाला हूँ, उसका आंसर फटाफट से आपको जाना है कमेंट सेक्शन में लिखना है। अब कंडीशंस एंड गिव अवे का क्वेश्चन क्या है वो देखो फटाफट। तो गिव अवे का क्वेश्चन है आपके सामने, which bowler has registered the best bowling figures in I P L history. I P L history में सबसे ज्यादा अच्छे जो बॉलिंग फिगर्स है वो किस प्लेयर के हैं, फटाफट से उस प्लेयर का आप नाम लिख सकते हो।
स्पेलिंग सही लिखना, ठीक है, स्पेलिंग गलत मत लिखना, स्पेलिंग सही लिखना है। एंड साथ ही साथ आपको मल्टीपल कमेंट्स नहीं करने, पूरा नेम लिखना है उस प्लेयर का, ऐसा नहीं शॉर्ट फॉर्म लिख के रख दो, जैसे सुरेश रैना को एस रैना लिख दो, पूरा नाम लिखना। एडिटेड कमेंट्स में बिल्कुल भी कंसिडर नहीं करूंगा, ठीक है, ना मल्टीपल कमेंट्स एंड ना ही एडिटेड कमेंट्स। तो ध्यान से कमेंट करना अपना। आप एक कमेंट कर सकते हो कि आंसर का, उसके बाद में आपको वीडियो अच्छी लगी उसके बाद आप दोबारा कमेंट कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी विनर्स जो है मैं ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ मार्च रात को ग्यारह बजे इंस्टाग्राम पर अनाउंस कर दूंगा, जाके पहुंच जाना। लास्ट जो वीडियोस है उनके विनर्स मैं वहीं पर अनाउंस कर चुका हूं, तो जाके जरूर चेक करना आप थे कि नहीं विनर लिस्ट में, नहीं थे तो आज आपके पास वापस से मौका है। बाकी इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम सभी पर फॉलो कर लेना, सबका यूज़र नेम सेम है, तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको ढूंढने में। इलेवन थाउजेंड फॉलोअर ऑलरेडी इंस्टाग्राम पर हो चुके हैं, उम्मीद कर रहा हूँ जल्दी से जल्दी उसमें भी लाइक बीस हज़ार आप करा दोगे फटाफट से, फटाफट जाओ फॉलो कर लो एंड बाकी विनर्स वगैरह आपको वहीं देखने को मिलेंगे। अब देखते हैं कि जो हेड टू हेड स्टैट्स हमारे रहने वाले वो क्या कैसे रहेंगे, ठीक है। अट्ठाईस मैचेस दोनों टीम्स के बीच में हुए हैं। पंजाब किंग्स थोड़ा सा आगे निकल कर आते हैं, पंद्रह मैचेस उन्होंने विन किए एंड तेरह मैचेस जो है वो इधर से आरसीबी ने विन किए, तो डेफिनेटली पंजाब थोड़ा सा आगे, ज़्यादा नहीं, दो मैचेस से ही आगे निकल कर आती है। बट आज के लिए अगर मैं बात करूँ टीम की, then on paper R C B काफ़ी ज़्यादा जो है स्ट्रॉन्ग टीम है, उनके पास बॉलिंग डिपार्टमेंट भी काफ़ी बेहतरीन है, बैटिंग डिपार्टमेंट में तो ऑलरेडी लाइक विराट जैसे प्लेयर है, विराट, डुप्लेसी, दिनेश कार्तिक, सो काफ़ी अच्छे प्लेयर देखने को मिलते हैं। बाकी देखेंगे आगे क्या कुछ रह सकता है। इस वेन्यू पर दोनों टीम्स ने कभी कोई मैच नहीं खेला है। लास्ट पांच की बात करूँ तो पंजाब किंग्स थोड़ा सा भारी दिखी है आरसीबी के सामने, तीन उन्होंने जीते हैं, दो जीते इधर से आरसीबी ने। एंड अब आते हैं, मेरे को ना ये वाला जो सेक्शन है ना नीचे जो मैं लिखता हूँ सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। बैटिंग फर्स्ट में पंजाब और आरसीबी दोनों ना काफ़ी करीब करीब है, बट स्टैट्स चेंज हो जाते हैं जब दोनों टीम्स बैटिंग सेकंड करती है। तो पंजाब ने बैटिंग सेकंड करते वक्त, चेज करते वक्त नौ मैचेस जीते हैं, आरसीबी ने जीते हैं सिर्फ छः, मतलब कि आरसीबी थोड़ा सा फीका पड़ जाती है जब चेज करने की बारी आती है, बट डिफेंड काफ़ी अच्छे से कर लेते हैं वो पंजाब किंग्स के अगेंस्ट में, तो ठीक है, ये चीज़ें देखने को मिलती है। बाकी आप देख लेते हैं कि हेड टू हेड में रन्स किस प्लेयर ने बनाए। तो बात करूँ अभी मैं रन्स की, हेड टू हेड लीडर्स में रन्स की मैं बात करता हूँ तो विराट कोहली दिखेंगे आपको सत्ताईस इनिंग्स में सात सौ इकतालीस रन्स के साथ में, हाईएस्ट रन स्कोरर है ये एंड उनतीस पॉइंट सिक्स फोर का एवरेज है। इतना ज़्यादा अच्छा एवरेज नहीं है बट ठीक ठाक है, रन्स वगैरह बना लेता है ये। लाइक एटलीस्ट दो मैच में से एक मैच में तो आपको चलते हुए दिख ही जाते हैं पंजाब किंग्स का अगेंस्ट में, तो वो ऐसा कुछ इनका रेशियो दिखाई देता है। थर्टी प्लस काफ़ी बार गए बट उसको फिफ्टी में कन्वर्ट नहीं कर पाए। बात करूँ मयंक अग्रवाल की, seven matches one ninety five run, fifty seven का इनका हाईएस्ट, twenty seven point eight six का इनका एवरेज है। तो दोनों कुछ लाइक मिले जुले भाई दिखते हैं, दोनों ही ओपन आएंगे एंड देखेंगे कैसा कुछ रहेगा। बाकी कंफ्यूज हो गए डेफिनेटली कि शिखर को ले, मयंक को ले, विराट को ले, डू प्लेसी को ले, सारी चीज़ें बताने वाला हूँ आगे वीडियो में आपको। बॉलिंग की बात करूँ, संदीप शर्मा इधर से, संदीप शर्मा जैसा मैं बोला था अगेंस्ट आरसीबी ना कुछ अलग ही रंग में दिखते हैं, अलग कलर, आ, मैं बोलूँगा कि अलग रंग रूप में वो बॉलर बन जाता है जब वो अगेंस्ट आरसीबी खेलता है, एंड स्पेशली जब वो अगेंस्ट विराट कोहली के अगेंस्ट बॉलिंग करने जाता है, ठीक है, तो भाई अलग दिखता है वो प्लेयर में, टैलेंट अलग से जाग जाता है, पता नहीं क्या अलग से स्किल्स आ जाती है उसमें।
नौ इनिंग में सोलह विकेट्स ले चुके हैं, एवरेज काफ़ी बेहतरीन है। स्ट्राइक रेट पर ध्यान देना, हर दो ओवर में एक विकेट लेता है वो आरसीबी की, तो मतलब अगर आज खिलाते हैं तो दिक्कतों में वो डाल सकता है डुप्लेसी को भी, विराट को भी, ठीक है। उसके बाद में महिपाल लोमरोड या दिनेश कार्तिक के ऊपर तो देखना रहेगा कैसा कुछ करेगा, बट पावर प्ले में वो एक सौ दो विकेट निकाल कर जा सकता है। उसके इसमें बात करूँ हर्षल पटेल की, अगेंस्ट पंजाब किंग्स छह इनिंग में छह विकेट है, तो ये एक चीज़ देखने को मिलती है। ज़्यादा बेहतर तो नहीं है एवरेज और स्ट्राइक रेट, बट डेथ में ना हर्षल पटेल से ज़्यादा अच्छा बॉलर अभी के टाइम में आरसीबी के पास में कोई है नहीं। उम्मीद कर रहा हूँ मैं कोई कुछ अच्छे पॉइंट ज़रूर देकर जाएगा हर्षल पटेल, जैसे लास्ट टाइम देकर गया था, पर्पल कैप होल्डर भी था, तो वो एक रहेगा। तो ये रहेंगे हेड टू हेड लीडर्स। अब चलते हैं अपने आगे। देखो इस मैच में ऐसा कुछ है नहीं वैसे तो बताने को कि आ, किस प्लेयर के अगेंस्ट में किसके दिक्कत होती है। शिखर धवन है जिनको अगेंस्ट लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, मतलब कि लेफ्ट आर्म स्पिनर जो रहते हैं ना, उनके अगेंस्ट में थोड़ी बहुत दिक्कतें इधर से रहती है। एटी टू इनिंग्स में सेवन फिफ्टी वन रन है, ट्वेंटी एट टाइम्स आउट हो चुके हैं एंड इनका जो सबसे कम एवरेज है ना वो इन्हीं स्पिनर के अगेंस्ट में, मतलब कि लेफ्ट आर्म स्पिनर के अगेंस्ट में ही इनका सबसे कम एवरेज है। अदरवाइज ये पेसर को मारते ऑफ स्पिनर हो जाएंगे, उसको स्वीप मारेंगे। पेसर को तो वैसे ही लाइक कवर ड्राइव और जो इनके हुक शॉट है, पुल शॉट है, उसमें काफ़ी बेहतरीन तरीके से रन वगैरह बनाते हैं। थोड़ी बहुत दिक्कतें हैं तो स्पिनर के अगेंस्ट में, बट I think इसको भी कवर अप वो आराम से कर लेंगे एंड अच्छे रन बनाते हुए आज आपको दिखेंगे। बात करूँ मयंक अग्रवाल की, तो इनके लिए डेफिनेटली जो वानिंदु हसरंगा है वो काफ़ी ज़्यादा एक यूजफुल प्लेयर जो है साबित होने वाले हैं, तो वो एक चीज़ रहेगी मयंक अग्रवाल के अगेंस्ट में। एंड करण शर्मा आ गए तो वो भी इनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें देने वाले हैं। शुरू में ही अगर स्पिन लगा दे तो जल्दी आउट होते हुए आपको दिख सकता है मयंक अग्रवाल। चौवन इनिंग्स में पाँच सौ चौहत्तर रन है, बाईस पॉइंट नाइन सिक्स का जो इनका एवरेज है एंड पच्चीस टाइम्स चौवन इनिंग्स में ये आउट जो है हो चुके हैं, मतलब कि आधी बार तो लाइक आउट हो ही जाते हैं, हर दो मैच में एक बार तो स्पिनर से निकल कर ही जाते ही है। बात करूँ अर्शदीप सिंह की, तो देखो अभी तक मैं बैट्समैन के डाटा यहाँ पर ऐड कर रहा था, बट अभी बॉलर के भी ऐड कर रहा हूँ कि वो अगेंस्ट जो बैट्समैन है ना वो कैसा परफॉर्म करता है। तो Arshdeep Singh against right hand batsman twenty eight innings five twenty six run है, एवरेज इधर देख लो, उनको मैं इधर होता हूँ ना, एवरेज है twenty one point nine one का, दिख नहीं रहा होगा मेरे को पता है, twenty one point nine one का एवरेज है, ट्वेंटी फोर टाइम्स विकेट लिए, अट्ठाईस इनिंग में चौबीस बार राइट हैंड बैट्समैन के विकेट लेना कोई आम बात नहीं है। और डेफिनेटली विकेट लेते हैं, but Virat Kohli, Faf du Plessis and साथ ही साथ महिपाल लोमरोड या दिनेश कार्तिक जो भी नंबर तीन पर आएगा मैं बोलूंगा काफी दिक्कतों में डालने वाला है अर्शदीप सिंह। और संदीप शर्मा भी आ गए ना, तो ये दोनों की जो जोड़ी है ना पावर प्ले में काफी ज्यादा बेहतरीन बनेगी एंड उस केस में आप रिस्क ले पाओगे आरसीबी के जो ओपनर्स हैं उनके ऊपर, ठीक है। तो वो ये पॉइंट ध्यान में रखना। बाकी अभी दिखाता हूँ मैं आपको आरसीबी के कैसे कुछ बैट्समैन है जो थोड़ा बहुत स्ट्रगल करते हैं। तो देखो आरसीबी की जब मैं बात करता हूँ तो फाफ डु प्लेसी जो है उनको भी स्पिनर के अगेंस्ट में थोड़ी बहुत दिक्कतें होती है, ज़्यादा नहीं है, एवरेज काफ़ी अच्छा है, बट जो वो स्ट्राइक रेट है ना वो इनका काफ़ी कम है। मतलब कि आ, हर छः से सात बॉल में एक बार ये स्पिनर को लाइक जो राइट आर्म ऑफ स्पिनर रहते हैं उनको ये विकेट देकर चले जाते हैं, ठीक है। तो वो एक चीज़ आपको देखने को मिलती है फाफ डु प्लेसी की तरफ से। बाकी हर्षल पटेल जो है against right hand batsman sixty seven inning में सत्तर विकेट है, सत्रह पॉइंट बारह सेवनटीन पॉइंट वन टू का जो है उनका जो है बॉलिंग एवरेज इधर से रहता है।
एंड इसमें एक दो चीज़ें और ऐड करूंगा, डेफिनेटली आपको नेक्स्ट मैच में और ज़्यादा बेहतरीन तरीके से समझ में ये आने वाला है, बट अभी मैं आपको पूरा तरीके से समझाने का ट्राई कर ही रहा हूँ। सिक्सटी सेवन इनिंग में सेवेंटी विकेट्स जो है हर्षल पटेल लेते हैं। एंड उनकी एक और खूबी मैं बताता हूँ, डेथ ओवर में बहुत ही ज़्यादा विकेट ये निकालते हैं, मतलब कि हर ना मैं बोलूँगा कि हर छः से सात बॉल में ये एक विकेट निकाल लेते हैं डेथ ओवर में, तो मतलब कि लेके जरूर जा सकते हैं दो से तीन विकेट एटलीस्ट, तो एक आपके कैप्टन पिक भी रह सकते हैं। एंड थोड़ा जो डाउन the order batsman आने वाले हैं ना पंजाब किंग्स के, उनको ही आउट कर सकते हैं, तो उनके रन बनाने के चांसेस काफ़ी कम रहेंगे। बात करूँ डेविड विली की, David Willey against left hand batsman one twenty six innings में एक हज़ार वन ज़ीरो नाइन एट इन्होंने रन्स दिए हैं। रन ज़रूर खाए हैं बट एवरेज भी काफ़ी बेहतरीन है, इतने रन्स देकर एक विकेट निकाल ही लेते हैं एटलीस्ट। एंड बाकी फिफ्टी नाइन विकेट्स इन्होंने पिक किए अगेंस्ट लेफ्ट हैंड बैट्समैन। तो शिखर धवन मे बी आउट होते हुए आपको उनकी तरफ से दिख जाए, चांसेस कम है बट स्टिल थोड़ा बहुत भरोसा डेविड विली के ऊपर आप कर सकते हो। एंड डेविड विली ऐसे प्लेयर है जो आपको बैटिंग में भी पॉइंट देके जा सकता है अगर उनको प्रमोट कर दिया जाए बैटिंग में। तो ये रहेगा हमारे कुछ स्टैट्स। बाकी अभी दिखाते हैं कि क्या कुछ जो है प्लेयर बैटल्स देखने को मिलती है। अभी तो देखा कि लाइक किस बॉलिंग टाइप के अगेंस्ट में दिक्कतें होती है, अब प्लेयर बैटल देखो एक बार। देखो प्लेयर बैटल जब देखते हैं तो फाफ डु प्लेसी को आप देखो कि कितना फाफ डु प्लेसी और विराट कोहली को कितनी दिक्कत है संदीप शर्मा से। दो बार आउट हो चुके हैं फाफ डु प्लेसी एंड सिर्फ इकतीस बॉल में। राहुल चाहर के अगेंस्ट में भी एक बार आउट है, तो वो ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। एक बार आउट हो तो मैं बोलूँगा कि नॉर्मल है, वो हो जाता है कैसे भी आउट, बट अगर दो से तीन बार एक ही प्लेयर आपको आउट कर रहा है ना तो दिक्कत है आपको काफ़ी ज़्यादा है। विराट कोहली भी अगेंस्ट संदीप शर्मा तीन बार आउट हो चुके हैं। उनकी स्विंग जो रहती है ना, जो उनकी इन स्विंग आती है, जो उनकी आउट स्विंग जाती है, उसको वो खेल नहीं पाते। हरप्रीत बरार के अगेंस्ट में एक बार आउट हो चुके हैं। बात करूँ शिखर धवन की तो वो अगेंस्ट डेविड विली दो बार आउट हुए। एंड जैसा मैंने आपको पहले बताया, David Willey left hand batsman को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें देते हैं, तो दो बार उनके अगेंस्ट में आउट हो चुके हैं। बात करूँ अहमद की तो एक बार उनके अगेंस्ट में, एंड ऑफ स्पिनर से थोड़ी बहुत दिक्कतें रह सकती है। बाकी देखते हैं आगे आ, क्या कुछ रहेगा। अब एक बार मेरी ऑब्जर्वेशन के ऊपर आ जाते हैं। अभी मैंने आपको पूरे स्टैट्स बता दिए, ठीक है। अब ये देख सकते हो कि ये चीज़ें निकल कर आती है उस स्टैट्स में से। ये तीन पॉइंट, हर्षल पटेल के पास में थर्टी सेवन विकेट्स है फोर्टी थ्री मैचेस में डेथ ओवर्स में, मतलब लास्ट के जो चार ओवर में वो दो ओवर डालते हैं ना, उसमें उन्होंने फोर्टी थ्री मैचेस में थर्टी सेवन विकेट्स निकाले। तो ये एक प्रॉपर डेथ बॉलर की निशानी मैं मानता हूँ। एंड डाउन the order जो बैट्समैन रहेंगे या फिर मिडल ऑर्डर में जो बैट्समैन रहेंगे उस टाइम पर बैटिंग करते हुए उनसे रन बनाने की उम्मीद जो है कम करना। बात करूँ Dhawan and Kohli captain material रहेंगे जब बैटिंग फर्स्ट करेंगे। धवन बैटिंग फर्स्ट करते हैं उनको आप कैप्टन बना सकते हो। विराट अगर बैटिंग फर्स्ट करे तो आप उनको कैप्टन जो है बनाकर चल सकते हो। इससे मैं बोलूँगा कि आप कंफ्यूजन तो डेफिनेटली दूर हुई होगी कि भाई आ, हम कैप्टन वाइस कैप्टन में कंफ्यूज है किसको बनाए किसको नहीं। बाकी आ, एक दो चीज़ और मैं आपको बताता हूँ, एक ट्रेंड है ना, एक ट्रेंड है जरूरी नहीं है फॉलो होगा नहीं होगा, बट सुन सकते हो आप ये चीज़ कि कोई ना कोई अनकॉमन बॉलर होता है पंजाब की तरफ से जो आरसीबी के अगेंस्ट में दो से तीन विकेट लेता है। अब मैं उसको नाम गिनाता हूँ आपको। हेनरिक्स कोई नहीं सोचता है तीन विकेट लेगा, हरप्रीत बरार एक दिन आता है तीन विकेट लेकर चला जाता है। ऐसे ही एक दो बॉलर और है जो आरसीबी के अगेंस्ट में ऐसा कुछ कारनामा कर जाते हैं जब भी खेलते हैं। तो अनकॉमन बॉलर अभी के लिए कौन है वो एक बार मैं आपको प्लेइंग इलेवन में से दिखाता हूँ सीधा इधर से। देखो अभी प्लेइंग इलेवन आपको दिख रहे हैं ना, अब इसमें अनकॉमन बॉलर कौन हो सकता है? ऋषि धवन हो सकता है, डेफिनेटली मैं बोलूँगा कि नथन एलिस एक हो सकता है। एलिस के बारे में फिर भी सोचा, बट ऋषि धवन एक ग्रैंड लीग में कैप्टन अंदर ना किसी ना किसी एक दो टीम में बना देना, ठीक है, इन्वेस्टमेंट आपकी वैसे ही वापस आ जाएगी। बट अगर ऋषि धवन ने वो दो तीन विकेट निकाल लिए तो आपकी रैंक जो है ना वो एकदम मैं बोलूँगा कि टॉप हंड्रेड तक में जा सकती है। इतने ज़्यादा जो लैग स्पोर्ट्स रहेंगे, मतलब कि seventy three seventy four lakh sports में आपकी रैंक टॉप हंड्रेड में ऋषि धवन के बदौलत। तो एक दो टीम में ट्राई करके चलना रिस्क है, बट वर्थ आपके लिए हो सकता है। बाकी अब देखते हैं जो आज की हमारी dream11 की टीम रहेगी। तो आज के लिए ये रह सकती है मेरी टीम। इसमें से आप देख सकते हो कि मैंने ना मयंक अग्रवाल को मिस किया है एंड मयंक अग्रवाल के मेरे को चलने के चांसेस थोड़े से कम लग रहे हैं, क्योंकि जनरली ऐसा देखने को मिलता है कि जो पार्टनरशिप है ना, जो पंजाब की पार्टनरशिप रहती है ओपनिंग पार्टनरशिप, उसमें कोई जब आरसीबी के अगेंस्ट में खेलते हैं तो उसमें कोई एक ही बड़े रन्स बनाता है। पहले केएल राहुल बनाते थे, राहुल फेल होते हुए दिखते थे। अभी धवन के ऊपर मैं उम्मीद रख रहा हूँ कि वो काफ़ी अच्छे रन्स बना सकते हैं। एंड अगर स्पिनर आ गया शुरू में तो फिर मयंक अग्रवाल के आउट होने के चांसेस भी उतने ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं, तो मैं रिस्क लूंगा। एंड क्रेडिट भी काफ़ी ज़्यादा है तो रिस्क लेना तो बनेगा ही बनेगा इस टीम में। बाकी टीम आप मेरे देख सकते हो, दिनेश कार्तिक को मैंने पिक किया है, Virat Kohli, Shikhar Dhawan, Faf du Plessis and then Bhanuka Rajapaksa. तो राजपाक्षा जो है उनको एज अ क्रेडिट सेवर मैं यूज़ कर रहा हूँ उधर, क्योंकि आठ क्रेडिट में मेरे को मिल जाता है। बात करूँ ऑलराउंडर सेक्शन में, तो यहाँ पर आपको प्लेयर पिक करने में ज़्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी, आपके पास ज़्यादा ऑप्शंस है भी नहीं, क्योंकि सेफ ऑप्शन ज़्यादा नहीं है। ग्रैंड लीग के लिए तो डेफिनेटली ऑप्शन है आपके पास में। लियम लिविंगस्टन को मैंने पिक किया, उसके साथ ही साथ मैंने वानिंदु हसरंगा को पिक किया है। बात करूँ इधर से बॉलिंग सेक्शन की, हर्षल पटेल, डेविड विली रहेंगे मेरी टीम में, उसके बाद में राहुल चहर एंड then Arshdeep Singh है। ये मेरी टीम रह सकती है। अब एक ऑप्शन आपको मैं बताता हूँ, संदीप शर्मा को अगर टीम खिलाती है तो उस केस में कैप्टन आप विराट कोहली को हटा देना, राहुल चहर की जगह पर संदीप शर्मा को टीम में रख लेना एंड कैप्टन चॉइस में फिर आप फाफ डु प्लेसी को बना सकते हो, ठीक है। तो ये चेंज आप कर सकते हो अगर संदीप शर्मा खेलते हैं तो। एंड बैटिंग फर्स्ट वाला सिनेरियो आपको मैं बता ही चुका हूँ, संदीप शर्मा नहीं भी खेलते हैं तो देखो बैटिंग फर्स्ट जो भी टीम करेगी उसका कैप्टन कर देना। लाइक पंजाब अगर बैटिंग फर्स्ट करती है तो आप शिखर धवन को एज ए कैप्टन ट्राई कर सकते हो। अगर आरसीबी बैटिंग फर्स्ट करती है तो आप कैप्टन जो है विराट कोहली, वाइस कैप्टन धवन को ट्राई कर सकते हो। ये कॉम्बिनेशन आज के लिए मेरा कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए रहने वाला है। I hope आपको सभी प्लेयर्स के बारे में जितनी भी आपकी कंफ्यूजन थी दूर हुई होगी।
फिर भी अगर कुछ रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में मेरे को ज़रूर बताना, रिप्लाई करने का मैं पूरा आपको ट्राई करूंगा। अदरवाइज आप लाइव सेशन में भी आ सकते हो, जहां पर मैं अपनी जो आ, सारी प्रेडिक्शंस है या फिर ग्रैंड लीग की मेरी टीम्स रहती है, स्मॉल लीग की मेरी टीम रहती है, या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस वहाँ पर रहते हैं, क्योंकि तब तक ना नए नए क्वेश्चंस नए नए प्लेयर्स के बारे में ज़रूर दिमाग में आ जाते हैं, तो उनके आंसर आपको ज़रूर चाहिए, तो लाइव सेशन में आप आ सकते हो। मैच से एक घंटा पहले हम लाइव आते हैं, तो लाइक नोटिफिकेशन अगर आपको नहीं आते तो भाई ये चीज़ देखो कि बेल नोटिफिकेशन आपने प्रेस किया है ना, टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन होना, टेलीग्राम चैनल को pin to top and unmute करके रखा है ना, तभी आपको नोटिफिकेशन जो है मिल पाएगी, तो वो चीज़ का ध्यान रखना। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना एंड बेल नोटिफिकेशन प्रेस करना। बाकी उसके अलावा कमेंट सेक्शन में गिव अवे का आंसर एंड कोई भी दो लाइन अच्छी सी प्यारी सी मोटिवेशनल जैसे भी लगे आपको, आ, क्योंकि लाइक आपको भी पता है दिन में आपके लिए कितनी मेहनत हो रही है, वीडियोस है, लाइव है, बाकी सभी मैचेस भी कवर कर रहे हैं टेलीग्राम चैनल पर, तो डेफिनेटली एक कमेंट सेशन में अप्रिसिएशन तो बनता है। बाकी कोई भी फीडबैक है, सजेशन है, क्वेरी है, वो भी आप डेफिनेटली लिख सकते हो। एंड ऑल the best आपको इस मैच के लिए। I hope आप स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में, सभी में काफ़ी एकदम भरपूर इधर से विन करो। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।